पर्लिमेंट सेशन होता है तो हर एक को अपना मत रखने का अपना अपीनियन रखने का अधिकार होता है तो अगर गर्मा गर्मीन या हो तो उबालानी दूद को आएगा जब दूद उबलेगा ने पिया नहीं जा सकता है सबी ने अपने विचार रखे हर के विचार हर एक मेंबर के विचार सबी ने सुने बड़ी ठ्रेट बेर डिसकेशन हुई साड़े दस बज़े ये मीटिंग स्टार्ट हुई थी अभी तक्रीबन क्या टाइम है साड़े तीन आप बता दीजिए इससे बड़िया इससे लंबी मीटिंग और स्टेंथ तक्रीबन दुबारा साथ सो लोगों की थी साथ आठ सो वकीलों ने अटेंट किया इसको तो सभी इशूस पे चिर्चा हुई पहला इशू हाई कोड की शिफ्टिंग वाला मैंने आपको पहले भी कहा था चीफ जिस्टिस ने क्लियर कर दिया है आज की तरीक में कोई डिसीजन ना कोई शिफ्टिंग का है ना पर्पोजल है अटेंट है फ़र अडंटिफिकेशन अडंटिफिकेशन से मारे लडाई नहीं थी अमारे लडाई शिफ्टिंग की थी दूसरा आशुहता रिजिस्टेशन की पावर्स जूडिशल मेजिस्टेट्स को कन्फर की जाएं वो परपोजल गूर्मेंट की तरफ से आया कि जैसे बाकी यूटीज में है बाकी स्टेट्स में है वही पैटर्न हमने यहां फालो किया है हम एक परपोजल देते हैं आपको की रिजिस्टरिंग आफिसर जो हैं स्पेशल टेबिन में बैठेंगे और ड्राण और ड्राफिट का सर्कुलर हमें दे दीजिए हम उसी पैटर्न पे एक सर्कुलर निकालेंगे वो भी वकीलों ने आज बात मानी कि चलो ये लीगल फ्रेटर्निटी और पबली को थोड़ी कन्विनियंस हो जाएगी लायर का रोल इंटेक्ट रहेगा कोड के पास रहेंगे अगर उनको कोई समझ की कमी होगी तो वकील उनको समझा पाएंगे अगर जुडिशल मैजिस्टेट्स की वी थोड़ी कई बार जरूरत पढ़ती है वो भी उनको समझा सकते हैं कई SDM के मुझे फोन आए हलागि मैं जिसलिए नहीं करवाता हूँ कि अभिनब जी पावर आफटार्री पे स्टेम ड्यूटी लगती है कि नहीं लगती मैंनों को पताया यहां ब्लाड रिलेशन्स हों वहां नहीं लगती यहां पे नहीं हों तो टाइम लगता है तीसरा इश्यू जो कॉड ने कॉड ने कॉड़ इसू की उसमें ये जनलों उसने डिसाइड किया कि पूरी बार इसमें पार्टी बनेगी, इनको डिफेंड करेगी, ये हमारे बाई है, अगर इन्होंने कंटेंट की है, तो उसमें सारी बार को पार्टी बनना चाहिए, हम इनको डिफेंड करेंगे और ये फैसला हुआ है कि वार्सी काम स्टार्ट